आद आप गुड़ीवनिंग नमस्कार रात के नौ बजे एक बार फिर आप तमाम लोगों का स्वागत क्राइम तक की कहानी में इस वक्त लाइव पार्लेमेंट में जो सर्वनों में आरक्षन है दस फीसदी उस पे बहस चल रही है लगातार आज देखिए अभी वोटिंग भ होगी तो खेर ये तो अलग खबर है आद की खबर जो आद की कहानी है बलके यूँकर है इसकी भी डिमांड बहुत टाइम से आप लोग कर रहे थे बाबा राम रही मैं पूरी कोशिश करूँगा कि बच्पन से लेके और जेल जाने तक बाबा रहीम के जिन्दगी का जो सामने रखूँ लेकिन मैं इस कहानी को शुरू करूं उससे पहले दो तीन चीजे मुझे लगता कि कहना जरूरी है अब ही इतने बाबा हिंदुस्तान में हैं जेल के अंदर जेल के बाहर दोनों क्योंकि जेल के बाहर भी अभी बहुत सारे बाबा है और अगर मैं गिंती कि मैं ने टॉप के बाबाओं की जैसे आसा राम पांच छे करोड फॉलोर्वर्स संतराम रहीम करीब सारे करीब Welsh करोड फॉलोर्स और इसके अलावा बाकिकलेलेगलाख้ं है तो ये दो बावाओं को ही ले ले लें तो करीब दस करोड़ों से जाधा सवा सव करोड़ों की अबादी और दस करोड़ों तो ये दो बावा ही अपने नाम पे ले जाते हैं followers तो ऐसा क्यों? पहला सवाल दूसरा, आप थोड़ा सा पास्ट में जहां किये और हम लोगों से जो पहले का टाइम था जो हमने किताबों में पढ़ी और जो इतिहास के पन्नों में है किसी भी धर्म को लेकर अब आप उस दौर में भी जाहिर सी बात है हस्थो हर दौर में बाबा और इस तरह के लोग हुए है संथ हुए हैं महात्मा हुए हैं लेकिन आज मैं यही सोच रहा था इस कहानी को सुनाने से पहले कि मेरे जहन में है कि आप लोग भी सोचते हैं ऐसा कि वाकरी ऐसा क्यों है तो उस दोर में भी इतने सारे संथ महात्मा ये बाबा पैदा हुए उन सब के बारे में जितना मैंने पढ़ा है एक चीज बड़ा कौमन था और वो ये कि अपनी पूरी जिंदगी इन्होंने फकीरों की तरह गुजारी ना इनके पास कोई पैसा ना इनके पास कोई संपत्ती ना प्रोपर्टी ना जैदार ना दौलत ऐसे ऐसे दोर में ये संत म हात्मा गुजरे जिनका अपना ठिकाना तक परमाने नहीं था आज यहाँ आँ कल वहाँ आँ कल किसी और की कुटिया में हैं उस जबने में भी उनके मानने वाले तमाम लोग लेकिन उन्हों कभी किसी से पैसे नहीं लिए कभी कोई आश्रम इस तरह की चीज़े बनाने की क बोशिश नहीं की बलकि जो इनके पास होता था वो भी वो लोगों को जरुवत मंदों को दे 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 थे तो ये एक इतिहास रहा है इसी देश में संतों, महात्माओं, बाबाओं का क्योंकि हर दौर में ऐसे लोग पैदा हुए हैं लेकिन अभी के अगर मैं दौर में देखू पिछले 40-50 सालों में तेक तो बाबाओं की तादात बहुत ज़्यादा बढ़ी इस देश में नमबर एक, नमबर दो, कोई भी बाबा फकीर या गरीब नहीं है और ये भी नहीं कि कोई बाबा सिर्फ लग पती करोर पती है, सब अरब पती हैं तब बाबा रहीम, रहीम, र अर्मों की संपती है, पता नहीं कहां-कहां आश्रम है, देश में, विदेश में और क्या-क्या सारी एशो आराम की चीज़ें हैं जबकि एक संत, एक फकीर, एक बाबा, इनका पहला, जो मकसद ही होता है, वो ही होता है, कि दुनियावी मोह माया से दूर, वो सर्फ जो संसा जारिक भोग है, दुनिया की चीजें हैं, आशो आराम हैं, उनसे दूर रहकर, शान्ती के लिए और मोक्ष के लिए जो चीजें होती हैं, जो ग्यान होता है, वो देने का काम करते हैं, लेकिन हमारे आज के जो बाबा हैं, वो सब खुद इतने आशो आराम में रहते हैं, ही बना रखा था बलके बाबाराम रहीम ने, तो यह सोचने की सिर्फ इसले जरूरत है, कि जो बाबा खुद और फिर उन बाबाओं के बारे में ये भी जानना कि इनका, इनकी शुरुआत क्या थी, इनकी असलियत क्या थी, तो जितने भी बाबा आज के हैं, आप उनके बा करता था और देखते देखते अचानक वो संद भगवान महात्मा बन गए और उसके बाद अचानक अरपती बन गए तो अगर यही चीजें हम सब सोचना शूरू कर दें इन बाबाओं के सिर्फ इतिहास के पन्ने को खंगाल डालें कि यह पहले क्या थे अब क्या है बाबा कैस शे करोड फालोवर्स हैं और शाहत पांदस में भी सिमट सकते हैं यह बताना इसलिए जरूरी था कि यह सोचने की चीज़ है कि आखिर लोग ऐसे बाबाओं के चंगल में फंसते कैसे हैं और यह बाबा होते क्या है और राम रहीम किया जो कहानी सुनाने का मेरा मकसद है वो हंगामा हो जाता था लेकिन जेल में अब रेपिस्ट कटाया गया बलातकारी बाबा तो राम रहीम का भी बच्पन अगर आप देखें तो ऐसा क्या था जो वो अचानक संत और भगवान बने भगतों के लिए अपने श्री गंगा नगर के एक जमिनदार का बेटा और अच्छे खासे ये बाबा थोड़ा इसलिए भी अलग है कि गरीबी में नहीं पला बढ़ा अच्छा खासा जमिनदार इनके जो पिता थे वो जमिनदार थे और मघहर सिंग श्री गंगा नगर के जमिदार मघहर सिंग के घर में एक बेटा पैदा होता है जिसका नाम गुर्मीत रखा जाता है और पढ़ने लिखने में बिल्कुल एवरिज बलके स्कूल में फेल भी हुआ लेकिन मघहर सिंग तब डेरा सच्चा सोदा के फॉलोवर्स में से एक थे और वो अक्सर डेरा सच्चा सोदा के आश्रम में जाया करते थे तो जब गुर्मीत छोटा था तो वो उसको साथ अपने भी ले जाते थे धीरे धीरे गुर्मीत भी डेरा सच्चा सोदा में आना टाइप कोई चीज बने लेकिन हालात ऐसे बनते हैं कि जब वो आश्रम में आना गाना शुरू करता है तो उस वक्त जो डेरा प्रमुक थे वो थे शाह सतनाम जी शाह सतनाम जी डेरा प्रमुक वा करते थे धीरे धीरे वक्त बीता ये डेरा सच्चा सौधा में लगातार सुबा से शाम तक इसके घरवाले भी चाते थे इदर उदर कुछ न भटके तो वो डेरा सच्चा सौधा में ही काम किया करता था इसी दोरान में गुर्मीत के बच्पन का एक दोस्त था गुर्जन्थ सिंग गुर्जन्थ सिंग के चाचा की आपसी रंजिश में खतल हो जाता है उनका उनको कुछ लोग मार देते हैं गुर्जन्थ सिंग को ये बात बड़ी बुरी लगती है वो गुसायल तो गुर्जन सिंग अपने चाचा का बदला लेने के लिए जो जिसने उसके चाचा को मारा था गुर्जन सिंग उसका मटर कर देता है और इस मटर के बाद पलिस उसे पकड़ लेती है वो जेल जला जाता है उस वक्त खालिस्तानी जो एक आंदोलन था और खालिस्तानी जो टेरिरिस्त थे उनका भी जोड था और दबदबा था तो जब गुर्जन सिंग जेल जाता है तो उस जेल में उसकी कई खालिस्तानी उगरवादियों से मुलाकात होती है और वो उनके साथ जेल में काफी वक्त बिताता है और उनके साथ रह रहकर वो भी एक कटर अलगावादी टाइप का इंसान हो जाता है इसके बाद जब वो जेल से रहा होता अपनी सजा पूरी कर चुके जो उसने मडर किया था जो कतल किया था उसमें ये भी था कि ये उसका पहला जुर्म था और ये बदला लेने के लिए पारिवारिक जगड़ा तो आदालप ने भी उसको बहुत ज़्यादा सजा नहीं दे तो इधर वो उसका दोस्त जो गुर्मीत का वो एक कालिस्तानी आतंगवादी उसने बंदूग थाम जिया देल से आने के बाद इधर गुर्मीत धीरे धीरे डेरा सच्चा सोदा में जवान होने लगता है और सब कुछ ऐसी नॉर्मल चल रहा था तभी अचानक डेरा प्रम है वो किसी और को सौंपना चाहते हैं और खुद सन्यास लेकर कहीं चले जाना चाहते हैं तो वो अपना उत्राधिकारी तै करेंगे तो उस वक्त कहते हैं कि तीन नाम थे उत्राधिकारी के लिए और उन तीन में से एक नाम गुर्मीत का था लेकिन गुर्मीत का नाम तीसर नमबर पे था क्यों कि उससे जो दो बाकी उत्रादिकारी थे वो शाह सतनाम के साथ बहुत पहले से थे और उनका पूरा आच्चनन उनका वेवार भी उस तरीके का था कि लोगों को लगता था कि डेरा सच्चा सौधा का अगला प्रमुक उन्हीं दोनों में से कोई एक होगा लेकिन हैरत अंगेज तोर पर शाह सतनाम जो डेरा प्रमुक के उस वक्त प्रमुक थे वो उन दोनों को दरकिनार कर गुर्मीत को डेरा सच्चा सौधा का अपना उत्रादिकारी डेकलेर कर देते हैं और ये बात तमाम लोगों को उस वक्त चौंकाती है जितने भी डेरा सौधा के समर्थक थे उनके अनुयाई थे उसके बाद ये बात दभी जुबान में उस वक्त रुठी और वो आज तक चल रहा है वो ये कि जब डेरा प्रमुक्षा सतनाम ने इलान किया कि वो सन्यास लेना चाहते हैं और अपना उत्रादिकारी बनाना चाहते हैं उसी वक् अपने उस बच्पन के दोस्त गुर्जन सिंग जो अब आतंगवादी बन चुका था उसका इस्तमाल किया और उस गुर्जन सिंग के जरीए शाह सतनाम डेरा प्रमुक्षा को धंकाया गिया उनके आजपास के करीमी लोगों को धंकाया गिया उन्हें बुरे अंजाम की धं बनाना है तो वो सिर्फ वसर्फ गुर्मीद बनेगा और उसी दबाव में और उसी डर की वज़ा से कहते हैं कि गुर्मीद को डेरा सच्चा सौदा का प्रमुक बनाया गिया और उसको प्रमुक बनाते ही शाह सतनाम ने गुर्मीद का फिर नामकरन किया और उसका नाम पड अलाकि ये जो गुर्जन सिंगी मैंने पूरी कहानी आपको बताई ये सब जो भी डेरा सच्चा सौदा से जुड़े हैं उस जमाने से वो ये सारी चीज़े मानते हैं सब मानते हैं लेकिन इसको लेकर पुखता तौर पर राम रहीम के खलाफ कभी कोई ठोस सबूत सामने नहीं आया लेकिन कहते हैं कि ये कहानी उतना ही सच है और राम रहीम धोके से डरा कर धमका कर उसने ये डेरा सच्चा सौदा के प्रमुक की कुर्सी हतिया हतिया थी खैर इसके बाद अब राम रहीम धेरा सच्चा सौदा का प्रमुक बनता है कम उमर में और उससे पहले उसकी शादी हो चुकी थी उसकी दो बेटियां और एक बेटा पत्नी घर में उसके बाद जब ये प्रमुक बनता है तो ये सारे परिवार के लोगों को अपने आश्रम में अपने साथ रखता है राम रहीम जबकि एक संथ के लिए ये है कि परिवार और इन चीज़ों से दूर रहते हैं शुरू में उसने छुपाने की भी कोशिश की थी लेकि ये बात छुपी नहीं क्योंकि वह लगातार पहले से आ रहा था वहां पर और इसके बाद धीरे धीरे अब बाबा राम रहीम अपना सामराज्य कायम करना शुरू कर देता है लेकि इस से पहले कि जो डेरा सच्चा सौधा के दो तीन प्रमक हुए थे जो आखरी शाह सतनाम जी महराज भी जो राम रहीम से पहले थे ये लोग इन लोग का मकसद था डेरा सच्चा सौधा के जरीए गरीबों का दबे कुछले लोगों की मदद करना उन्हें मोक्ष का ग्यान देना उन्हें धर्म का ग्यान देना नशे से उनको दूर रखना तो ये सारे सामाजिक चीज़ें जो बेसिक चीज़ें थी वो तब डेरा प्रमक के जो प्रमक यही था लेकिन राम रहीम के आने के आने के बाद डेरा परमुक की पूरी तस्वीर बदल गई राम रहीम ने एक तो बाबाओं के बारे में जो सोच और बाबाओं के बारे में जो एक तस्वीर हम सभी हिंदुस्तानियों की नजरों में होती है वो पूरी तरह से बदल कर लेकिन एक बाबा चमकीली पैंट शट पहने, एक बाबा टी शट पहने, एक बाबा कैप लगा, एक बाबा रेबैन और और उससे महंगे मेंगे, गॉगल्स पहने, शानदार जूते, महंगी गाड़ियों के काफले के साथ चलना, डांस करना, गाना-गाना, फाइट करना, मतलब जो फिल्मी परदे पर होता है, जो एक हीरो जो अलग-अलग करदार या करेक्टर को प्ले करता है, वो सारी चीजें असल जिन्दगी में एक बाबा करे, ये हिंदुस्तान में बाबा गिरी को लेकर पहली बार ये तस्वीर देश के सामने आई, और इस तस्वीर को पे जब राम रहीम ने डेरा सच्चा सौधा का चार्ज लिया जब प्रमुक बने, उससे पहले डेरा सच्चा सौधा की प्रोपर्टी या माली हालत बहुत जादा वैसी नहीं थी, लेकिन राम रहीम के आने के बाद अचानक डेरा सच्चा सौधा में पैसों की बारिश होने ल सचा सव्दा को दो लेरा सचा सव्दा उन पैसों से लोगों की मदद करेगा और उसके जहासे में आकर बहुत सारे सैकड़ो लोगों ने कहते हैं, हजारों लोगों ने अपनी प्रॉपरटी तक कागजा तक दे दिये। और उन्हें बाद में बेच बेच कर उन महेंगी जमीन तो देखते ही देखते करोलों नहीं बलके अरबो रूपे की संपत्ती डेरा सच्चा सौधा के नाम होने लगी और उसके बावाराम रहीम ने फिल्मों में भी आत अजमाया मैसेंजर अफ गॉड उसके बाद उसकी दूसरी स्रीज और फिल्मों के लिए बाकाइदा मुंबई से तमाम कैमरा मैंन, स्टन डारेक्टर ये सारे लोगों को लाए गया हाला कि जो डारेक्ट फिल्म जो डारेक्टर उसने बनाया अपनी बेटियों को ही बनाया जिसमें से एक हनी परीद भी थी तो कुल मिलाकर आप देखते देखते बाबा राम रहीम बाबागीरी की दुन उसने स्कूल खोले, आर्षम जगा जगा बनाये और फिर धेरे धेरे जो उसके आर्षम में लोग रहने लगे उसके साथ वो उसे पिता जी या फिर पापा जी बुलाते थे और जो हनी परीद थी और जो बागी इसकी दो बेटियां थी राम रहीम की उन तीनों का नाम पड जाता था, तो अब इसके धीरे धीरे पुरा रुत्बा, रुसूख सब भढ़ने लगा, और इसी बीच में, इसी के एक स्कूल में हनीप्रीध नाम की एक लड़की, जबकि उसका नाम हनीप्रीध नहीं है, बलकि उसका नाम प्रियंका तनेजा है, तो प्रियंका तनेजा डिरस सचा सौधा किया कि स्कूल में पढ़ने के लिए आई, पढ़ने लिखने में ठीक थी नहीं, तो वहीं बाबा की नजर, राम रहीम की नजर उस पे पढ़ती है, पिर देखते ही देखते पता नहीं वो क्या जादू होता, राम रहीम के बेहत खरीब आ जाती है, और एक पती और पतनी के तरह एक साथ रहने नहीं दिया गया जिद दिन शादी हुई उस दिन भी वो अलग कमरे में सोया और हनी परीट के साथ बाबा राम रहीम सो रहे थे और ये दोनों दिखाने के लिए हैं कि बाब बेटी का रिश्टा है असल में ये हनी परीट उनकी खास है ब लेकिन कुछ हुआ नहीं और हनी परीट बाबा राम रहीम के साथ ही रही और देखते हैं बाबा राम रहीम के इतने करीब आ गए कि वो नमबर टू हो चुकी थी कहते हैं कि राम रहीम के सारे राज और सारी मिलकियत सारी जाइदात की जो चाबी थी वो सिर्फ हनी परीट क पास ही हुआ करती थी और हनीपरीत के नाम पर कई सारे कारोबार शुरू किये राम रहीम ने हनीपरीत को अपने फिल्म में हिरोईन मनाया और इन दोरों के फिर रिष्टे दुनिया के सामने धीरे धीरे आया फिर हनीपरीत का आगे क्या हुआ इस कहानी के अगले हिस्से में बताऊंगा लेकिन खैर अब बाबा रामरहीम एक अलग से बाबा एक बड़े बाबा बन चुके थे और उनका सब कुछ धंदा ठीक चल रहा था इस दोरा में पर कई अलजाम भी लग रहे थे लेकिन कद इतना बढ़ चुका था कि बाबा रामरहीम का जो रुसूख और असर यह था कि हरियाना में खास तोर पर जब चुनाओं होता था तो बाबा रामरहीम बाकाइदा पार्टी के नाम पे फत्वा जारी करते थे और कहते थे कि जिस पार्टी के सपोर्ट में उन्होंने जारी किया वो कैंडिडेट जीता था तो कभी बीजेपी कभी कॉंग्रिस उसके लिए वो फत्वा जारी करते थे और हर्याना में आराम से 15 से 20 सीटों पर असर पढ़ता था बावा राम रहीम के फॉलोवर्स की वज़ा से तो नेताओं का भी उनके दरबार में आना जाना शुरू हुआ चीफ मिनिस्टर, मिनिस्टर माथा टेकने आते थे बावा राम रहीम के पास तो बाबा को अब लगने लगा कि उनके पास बे इंतिहार पावर है शक्ती है उनका कोई बिगाड़ नहीं सकता अब उन्होंने अपना इसी तरीके से जब गुरूर और घमंड आता है तो फिर इंसान इंसान नहीं रहता और राम रहीम इंसा सिर्फ नाम के इंसा रहे गए उसके अदों इंसान नीरा और उन्होंने तमाम बुराईयां करनी शुरू कर दी और जो उसमें सबसे बड़ी जो सबसे बड़ा पाप था वो ये कि जो सिर्षा के उनके आश्रम में जहां पर एक स्कूल भी था कॉलेज भी और इनकी अपनी साध्वियां जो थी तो वो जो लड़कियां सबाती थी बाबा ने उनके उपर बुरी नज़र रखनी शुरू की और उनको मोक्ष दिलाने के नाम पे उनको माफी देने के नाम पे तुमने यह यह गलत किया था उनके साथ वो रेप करना शुरू कर दिया उनके बोटर सम्रेंटिक जो तरीका था राम रहीम का वो बड़ा अलग था वो यह था कि जो भी वहां पे साध्वी और यह सारी होती थी और आश्रम में बाकादा एक गुफा बना रखा था उस गुफा का मतलब होता था कि रिस्ट रूम अब यह पता नहीं अजीव इत्तफाक है कि आसाराम बापू ने भी ऐसी गुफा टाइप बना रखा था अपने आश्रम में इन बाबाओं को गुफा से शायद कुछ ज़्यादा प्यार है तो खैर बाबाराम रहीम जिस साध्वी के उपर नजर पढ़ती थी तो यह रात को अक्सर अपने जो बाकी लोग है उनके जरीये उसको अपने गुफा तक बुलाता था और यह कहता था कि तुमने यह यह पाप किया है लेकिन आज तुम्हारा पाप दूर हो जाएगा और तुम तन मन धन सब मुझे समर्पित कर दो और इसके बाद कुछ मान जाती थी ज़िए कुछ नहीं मानती थी तो उनसे जबरदस्ती करता फिर धमकाता कि तुम मेरे पास इतने पैसे हैं इतने चंदे आते हैं मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर यहां पर आके माता टेकता है पुलिस अफसर यहां आते है तो तुम मेरा कुछ नहीं बिगार सकती है पता नहीं मैंने कितने लोगों के अब तक क्या किया किया है फिर तुम बाहर जाओगे तो कोई तुम्हारी बात पर यकीन नहीं करेगा तुम्हारे माबाप भी मेरे फॉलोवर्स हैं तुम्हारे अच्छा खामोश रहो तो इस तरह से करकर के वो उसने बहुत सारी लड़कियों को जो साध्वियां थी वहाँ पर जो स्कूल में पढ़ती थी देरा सच्छा सौधा की उनको अपनी हवस का शिकार बनाया और यह सिलसिला चलता रहा इसके बाद अचानक फरवरी दोहजार दो 2002 सिर्षा से जादा दूर नहीं है हर्याना में एक जगा है कुरुक्षेतर महाभारत में भी इसका खिक्र है और इसी कुरुक्षेतर जिले के कुछ गाउं में फरवरी 2002 की एक सुभा अचानक कई घरों में एक गुमनाम लेटर मिलता है लोग खोलते हैं अचा उस कुरुक्षेतर में भी बहुत सारे लोग बाबाराम रहीम के फॉलोवर्स रहते थे उस गाउं में भी तो दो-तीन गाउं में ऐसे कुछ गुमनाम लेटर आता है जब लेटर आता तो लोग खोलते हैं तो लेटर जो लिखा गया था जिसको एड्रेस किया गया था वो उस वक्ट 2002 में जो प्राइम निस्टर थे हमारे अटल बहारी वाजपई थे जिनके अभी हाल में ही मौत हुई तो प्राइम निस्टर अटल बहारी वाजपई हर्याना हाई कोर्ट जो है वहां का राज्यका उसके Chief Justice और कुछ मेडिया के नाम पे ये खत था और उस खत में जो भेजने वाले का नाम नहीं था ये तो था कि किस-किस को भेजा गिया है प्राइम निस्टर को, कोट के जस्टिस को मेडिया को लेकिन पूरे लेटर में जो तीन पन्नों का वो लेटर था उस तीन पन्ने के लेटर में जो भेजने वाले का आखरी में नाम था उसमें सिर्फ एक लाइन लिखावा था कि एक दुखी अबला और उस तीन पन्ने के लेटर में डेरा सच्चा सौधा के अंदर जो बाबा राम रहीम लड़कियों को अपनी हवस का शिकार बना थे उसकी पूरी कहानी थी और वो कहानी दो लड़कियों की थी उस तीन पन्नों में जाहिर सी बात है एक उस लड़की की थी जिसने ये लेटर लिखा था तो उसमें पूरी डिटेल में उसने लिखा था कि कैसे जो लेटर है तीन पन्नों का उसका पूरा सार ये था कि मैं वहाँ बहुत टाइम से रह रहे थी मेरे माबाब फॉलोवर्स थे और मैं एक दिन एक साधवी आती है वहाँ पे और वो कहती है कि तुम्हें आज बाबा ने यात किया है तुम्हें बहुत खुश थी कि आज बाबा से पहली बार आमने सामने मुलाकात होगी उसके बाद मैं गई तो जब मैं गुफा के अंदर गई तो देखा गुफा के अंदर पहली बार मैंने वो गुफा भी देखी एक बहुत आलिशान बेट पे बाबा लेटे हुए है उनके हाथ में टीवी का रिमोट है बेट के सिरहाने एक रिवॉल्वर रखा हुआ है और जो मेरे टीवी पे नजर पड़ी तो देखा कि टीवी पे वो अश्लेल फिल्म देख रहे है तो मैं घबरा गई रिवॉल्वर देखकर और फिल्म देखकर और बाबा को इस हाल में देखकर तो मैं वहाँ से वापस मुड़ना चाहती थी तब तक बाबा ने कहा कि घबराओ मत तुमने कई पाप किये हैं आज तुम्हारे पाप कांथ हो जाएगा और तुम बिल्कुल अब पाक साफ हो जाओगी बस तुमको अपने आपको आज समर्पित करना है मुझे उसने इस पे विरोध किया तब बाबा ने उसने कहा कि उस लेटर में लिखा कि बाबा ने उसे धमकाया कि यही सारी चीजें कि क्या मंत्री और क्या संत्री यहां पे सबाके माथा टेकते हैं और तुमने अगर यह बात बताई बाहर जाके तो कोई मानेगा भी नहीं और मेरा कुछ बिगाड़ नहीं सकता तुम्हारे माबाप मेरे फॉलोवर से वो मेरी बात जादा मानेंगे तुम्हारी नहीं फिर भी तुमने मुangen खोलने की कोशिश की तो तुम्हारा हश्र क्या होगा यहां पैसे कई लोगों को मारा जा चुका और उनकी लाश भी आस तक नहीं मिली यह सारी चीज़े के निने के बाद उस लड़की ने लेटर में लिखा कि बाबा ने उसरात उसके साथ बलातकार किया और उसके बाद महीने में दो-तीन बार उस लड़की कि फिर हिम्मत नहीं हुई कि वो अपने घर में या किसी को بتا سکے तो तब तक वो वहीं आश्रम में रही उसी लेटर में लिखा था और उसके बाद उसके दो-तीन कहती थी कि महीने में कम से कम दो-तीन बार अब बाबा उसे याद करते थे और उसे उसी गुफा में जाना पड़ता था और उसके साथ वही कुछ होता था जो पहले बार लेकिन ये पहुँचता है तब ही कुरक्षेत का एक रहने वाला एक शक था बलवन सिंग जो सिलाके में एक छोटे मोटे वो नेतागिरी टाइप करता था और लोगों की मदद करता था तो एक लेटर बलवन सिंग के हाथ भी लगा बलवन सिंग ने उस लेटर की फोटो कॉपी करा दी और उस फोटो कॉपी कराने के बाद उसने आसपास के लाकों में भी उसको बटवा दिया बलवन सिंग ने तो ये लेटर बटते बटते हिसार पहुँच गई कुरक्षेत्र से अब और हिसार में एक छोटा सा अखबार निकलता है उस अखबार ने ये पूरी चिठी छाब दी जब ये लेटर छपा और उसके बाद देरा सच्चा सौधा के लोगों ने पता किया क्योंकि अब देरा सच्चा सौधा तक भी ये लेटर की बात आ गई तो पता चला कि लेटर गुम नाम किस ने भेजा ये तक तो ये तो नहीं मालूम लेकिन उस लेटर की फोटो का उपी कराकर आसपास के लागों में बाटने वाले का नाम बलवन सिंग है तो देरा सच्चा सौधा के कुछ समर्थों को ने बलवन सिंग पर हमला किया फिर वो हमले में बचा लेकिन गायल हुआ उसके बाद वो गायब हो गया अपनी जान बचाने के लिए बाद में ये खैर विटने सोता है तो ये अब लेटर बढ़ गया था लोगों तक ये बात पहुच गया थी अखबार में भी ये खबर आ गई अखबार में खबर आई तो पहली बार डेरा सच्चा सौधा में भी थोड़ी हड़कम पंचा पांच मई 2002 को ये फरवरी की बात थी जब लेटर बटना शुरू हुआ था मार्च अप्रिल दो महीने के बाद 5 अच्छाब एन हर्याना हाई कोर्ट में एक बंद लिफाफे में यही लेटर पहुचता है पंचाब एन हर्याना हाई कोर्ट में और वो वहां के चीफ जश्रिस के नाम पे था चीफ जश्रिस ने उस लेटर को खोला पढ़ा पढ़ने के बाद उन्होंने उसको साही नहीं रखा बलको उस लेटर को पढ़ने के बाद बाकाइदा उसको डिस्टिक एंड सेशन जज जो हिसार जहां पर यह डेरा सच्छा सोदा जिस जिरुस्डिक्शन में आता था तो डिस्टिक एन सेशन जज जो थे उस वक्त वहां के वो थे जज एमेस सुलर तो पंजाब एन हर्याना हाई कोट के चीफ जस्टिस ने डिस्टिक सेशन कोट को वो लेटर भेजा और इस आद कोट को दे कि यह उन्होंने खुदी इस एक गुमनाम लेटर मिलता है और उस लेटर को पढ़ने के बाद कोई इसमें अभी तक कंप्लेइन सामने नहीं आया लेकिन कोट खुद से इसमें आगे बढ़ता है और डिस्टिक सेशन जजज को जब्मेदारी देता है इस मामले की और उस रिपोर्ट में ये कहते हैं कि जो लेटर में लिखा है उस इलजाम को पूरी तरह से नकारा नहीं जा सकता है इसमें कुछ सच्चाई है बट साथ में ये भी कहा कि डेरा के अंदर और खासतार पर जिस होस्टल में जहां ललकिया रहती है वहां तक पहुंचना तमाम कोशिश के बावजुद भी उन्हें इजाज़त नहीं मिली लेकिन इस मामले को नकारा नहीं जा सकता इसलिए उन्होंने अपनी सिफारिश की डिस्टिक एंसेशन जद ने कि इस मामले की जाट किसी सेंट्रल एजनसी से जैसे CBI से कराई जाए क्योंकि इसमें कहीं न सिफारिश को मानते हुए 24 सिफारिश को एक और पास करते हैं और कहते हैं कि इस मामले की CBI जाच फॉरण शुरू हो 24 सिफारिश को तो पंजाब हर्याना हाई कोट ये ओडर देता कि इस मामले की CBI जाच हो इस फैसले के बाद 12 सिफंबर 12 दिसंबर 2002 को CBI ने चंडी गड़ में केस तरच किया और जाच शुरू कर दी अब लेकिन जाच आसान नहीं थी क्योंकि सामने बाबाराम रहीम था बाबाराम रहीम जिसके करोडों फॉलोवर्स बाबाराम रहीम जिसके डेरे में जिसके डेरा सच्चा सौदा में घुसना मतलब आप समझगे कि सरहत पार किसी दूसरे मुलक में घुसना ये जलवा था तो जैसी CBI ने मुकदमा दर्च किया डेरा सच्चा सौदा तक ये खबर पहुंची बावाराम रहीम ने अपने असर का इस्तमाल किया अपने रुसूख का इस्तमाल किया और डेर साल तक CBI की जांच को रुखवा दिया इस पे स्टे ओर्डर ले लिया कोट से तमाम चीजें दे कर कि ये दुश्मनों की साधिश है बदराम करने के डेरा सच्चा सौदा को और ये सारी चीजें तो जेर साल तक CBI ने इस मामले की जांच नहीं की ठंडे बस्ते में पड़े रही लेकिन इसके बार डेर साल के बाद फिर CBI ने इसमें कोशिश जारी रखी और इस कोशिश के तहट अब जहां जो डेर साल के बाद दोबारा शुरू हुई CBI ने डेरा सच्चा सौधा में अलग-अलग वक्त में रहने वाली दो सो महिलाओं और लड़कियों से पूछ आजगी एक तो बड़ा मुश्किल ये था कि उनमें से बहुत सारी लड़कियां जो थी वो निकल कर बाहर आई उनकी शादी हो गई तब घरवालों के डर लगने लगा कि अगर ये पता चले कि राम रहीम डेरा सच्चा सौधा में इन लड़कियों के साथ भी ऐसा कुछ बलातकार हुआ है तो उनकी शादी शुदा जिंदगी बरबाद हो जागी तो बहुत सी लड़कियां महीलाएं इस शर्म और इस डर की वज़ा से कि जो अभी उनकी जिंदगी जी नहीं शादी शुदा उसमें भूचा ला जाएगा उन्होंनों कामोश रहना बेतर समझा और वो सी बिया को उन्होंने दोसों जो लड़कियां थी बिया लेकिन गवा अठारा लड़कियों ने फिर भी हिम्मत करके सामने आई और उन्होंने बियान दिया सी बियाई को अठारा लड़कियों ने दोसों में से अब सी बियाई के पास केस मजबूत था अठारा लड़कियों का बियान था लेकिन जब मुकदमे की कारवाई शुरू हुई तो इन हो जाएगी तो इसलिए हम इस कानूनी पच्छडे में नहीं पढ़ेंगे तो दो सो लड़कियों के बात पूचता चुई अठारा लड़कियों नो सीवियाई को सामने आकर बयान दिया लेकिन कोट में पहुंचती हैं सिर्फ दो लड़कियां और वो बयान देती हैं अब उन आपराधिक साज़िश के तहत मामला दर्ज किया और चार्षीट दाखिल कर दी यह बात 2007 की है जुलाई की तो बाबाराहम रहीम प्याब ऑफिशली रेप और आपराधिक साज़िश इसका मुकादमा दर्ज हो चुका था च्छे सितंबर 2008 को इस्पेशल सीवियाई कोट ने सिवियाई कोट ने एक साल के अंदर अंदर इस चार्षीट को एक्सेप्ट किया और सीवियाई को इजाज़त दी कि वो मुकादमे को आगे बढ़ाए अब यस चार्षीट के तहत मिनिमम जो सजा थी वो साथ साल दस साल चुकी यह उस वक्त 2002 वाला कानून इस पे लागू होना था तो खैर इसके बाद आप चार्षीट होगे मुकादमे की 2008 में आप कारवाई की भी इजाज़त दे दी गई और यह मुकादमा चलता रहा 2008 से 2017 आ गया मतलब करीब साथ साल साथ साल भी नहीं है 2017 नौ साल 2008 में मुकादमे की कारवाई शुरूई और 2017 में तमाम गवाहों को तमाम सबूतों को देखने के बाद जो पचकुला की अदालत जहां पर यह मुकादमे की कारवाई चल रही थी 25 अगस 2017 का दिन मुकर्र करती है अपना फैसला सुनाने के लिए तो 2002 में गुमनाम खत उसके बाद हाई कोट की इजाज़त से फिर इस मुकादमे को सी बी आई को इस केस को जाचने के लिए कहा जाता है 2007 में चार्शीट दाखिल होती है 2008 में आदालत चार्शीट को एकसेप्ट करती है उसके बाद 9 साल तक मुकर्दमा चलता है इन 9 सालों में 16 बार ऐसा हुआ जब बाबा राम रहीम को अदालत ने कहा कि कोट में पेशोना और बाबा राम रहीम पूरे मुकर्दमे के दौरान जिंदगी में एक बार भी अदालत के सामने हाजिर नहीं हुआ जबके इस दौरान उसने कई फिल्मों की शूटिंग की ट्रैवल किया बिजनिस किया वचन प्रवचन सब कुछ चलता रहा पर कोट में कभी नहीं आया और उसने जब जब कोट ने बोलाया उसने एक ही चीज़ कही एक तरह से धमकाया कि अगर मैं कोट तक गया तो मेरे जो समर्थक हैं देरा सचा सौधा के वो हिंसक हो जाएंगे और खुर कुछ भी हो सकता है तो कोट ने भी उस वक्त कहा कि हटाओ खामका क्यों इतना सारा वो लिया जाए लेकिन सोला बार उसको कहा गया और सोला बार कि सोला बार वो नहीं आया पहली और आखरी बार तब 25 अग और हिंदोस्तान के इतिहास में ये शायद मुझे और कोई दूसरा इंसिडिन्ट याद नहीं आता कोई बहुत बड़े नेता पहले होंगे तब शायद ऐसा हुआ हो मेरी जानकारी में फिलहाल ऐसा नहीं है खास तर पे बाबा को लेकर 25 अगस 2017 को फैसला आना है उससे दो दिन पहले से पूरे पंजाब और हर्याना में ऐसा माहौल था कि मालूम नहीं क्या हो रहा है 25,000 पुलिस के लोगों की डूटी लगाई गई पैरा मिलिटरी फोर्सेस की 200 कमपनिया सेना को इलर्ट पे रखा गया किसी भी वक्त कर्फियू लगाने की पूरी तयारी की गई 24 घंटे का पुलिस कंट्रोल रूम अलग-अलग खोला गया सरकारी अस्पतालों में सारी छुट्टियां रद्दे कर दी गई सारे डॉक्टरों को डूटी पर रहने का हुक्म दिया गया हर्याना और चंडीगर जाने वाली जितने भी ट्रेने और बस 22 घंटे के लिए तीन दिन के लिए बंद कर दी गई पंच्कुला, सिर्सा, भटिंडा, मोगा, मुकसर, पटियाला, मालवा रीजन, चंडीगर यहां बाकाइदा फ्लैग मार्च चल रहा था इंटरनेट सेवा पूरी तरीके से बंद अब आप सिर्फ यह सोचे कि एक बाबा को सिर्फ कानून के चोखट तक लाने के लिए दो दो राज जी की सरकारें और उनके पसीने छूट रहे थे मतलब पूरी पुलिस फोर्स, पैरामिलिटरी फोर्स, जोकने के बाद भी सेंटर से इन्होंने सेना भी मांगी कि पता नहीं क्या हो जाएगा बाबा राम रहीम और उनके समर्था क्या कर देंगे विधाएकों, मंतریयों, सानसदों, इन दोनों की मैं पंजाब अरियना दोनों की बात कर रहा हूँ इनको बाकाईदा कहा गया कि आप अपने अपने अलाके में जाएँ और अपने अपने अलाके की शान्ती विवस्ता को قائم रखे हैं वहां देखें कि कुछ गर्बर ना हो इतनी भारी तैयारी मतलब एक बाबा जिसके ओपर रेप का इल्जाम है जिसके ओपर रेप का फैसला आना और जो बाबा खुद अपने फिल्मों में ये कहता है कि कानून से ओपर कोई नहीं है और उसी बाबा को कानून के चौकट पर आ ही खाती है लेकिन उससे पहले इन तमाम बंदोबस्त के बावजूद पंचकुला में जहां पर ये फैसला आना था हजारों की भीर देरा सच्चा सौदा के समर्थक के लोग पहुँच चुके थे जैसे ही दोपहर के बाद फैसला आदालत का आता है कि बाबा रामरहीम होगी ये नहीं बताएगी थी बस दोशी दोशी का मतलब ही है कि रेप में अब वो गए जेल हिंसा शुरू और ये हिंसा उस रात तक अगले दिन सुबह तक इतनी तैयारीं के बावजूद आगजनी सरकारी गालियों को आग लगाना मतलब करोणों की संपतियां खाक हो 38 लोगों की जाने चले गी ठाटी एट तो आप सोचे एक बावा जो रेप जिसके उपर इल्जाम है जिसको रेप के लिए सजा हुई है उसके लिए 38 लोगों की जाने चली गई अन्ना मालूं कितने कई सो करोड की संपतियां राख हो गई और तो और हालात ये थे कि उस बा प्रकाइदा ऐसे बलातकारी बाबा ऐसे जो दोशी बाबा जिसको अलरडी सजा होगी उसको मजबूरन सरकार को उड़न खटोले में यानि चौपर में हेलिकॉप्टर में बैठा कर पच्छकुला से उड़ा कर रोह तक जेल तक लाए जाता है जिसमें उनके साथ अब यहां पर ये भी है कि अब ये बाबा बाबा नहीं थे ये एक आम एक आम बलातकारी का तमगा लियावा शक्स था लेकिन उस सरकारी खर्चे पे जो चौपर में बठा के लाया गिया उस चौपर में बाबा के साथ हनी प्रीद भी थी जो उनकी खास उनकी लाड़ ली यहां पर का इंद भक्ती में अंधे थे जो बाकाइदा बाबा को दंड़त परनाम कर रहे थे बाबा का सामान उठा रहे थे लेकिन खैर किसी तरह से बाबा को वहां से लेकर उसके बाद जेल लाया जाता है और उसके बाद अब चुके अर्टीस लोग मर चुके थे इतना नुकसान हो था तो फिर ये तैह होता है कि बाबा को क्या सजा दी जाएगी इसके लिए उनको वापस पंचकुला लाने के जरूत नहीं है तो उसी जेल में बाकाइदा अदालत लगती है बैटती है मौका दिया जाता है बाबा अराम रहीम को दिया आता है कि आप बताईए आप अपने हैं और उसके बादालत सदा देती है दो दस साल की दो गैद दो रेप के मामले में और उसके बाबा जेल में रहते हैं बाबा के गायब होने के बाद हनी परीद की फिर कहानी सामने आती है कि बाबा के राज जादा वो जानती है लेकिन हनी परीद गायब और वो कई पूरे ह हिंदुस्तान को च्छान मारा पुलिस ने यह पता चला कि नेपाल तक चली गे लेकिन नहीं मिलती और कमाल देखिए कि एक एकाम लड़की है काम हनी प्रीद पुलिस को नमालूम मतलब कैसे कैसे उसने च्छकाया दस पंदरा दिन से आदा परेशान किया और उसके बाद वो फिर खुद उसी पंजाब में थी उसी चंडीगड में हमारे आज तक के जो सहयोगी रिपोर्टर थे उसके साथ भी बात की सतिंदर चौहान और उसको बाकादा इंटर्व्यू दिया सरेंडर करने से पहले मतलब पुलिस को कुछ पता नहीं रिपोर्टर जनरलिस तक सब प परीद अम्बाला जेल में हैं बाबा इस वक्त रोतक के जेल में हैं और वहां अपनी सजा काट रहे हैं जवानत मिलनी नहीं अभी लेकिन यह तो एक पार्ट है अभी तो रेप के मामले में बाबा बीच साल के लिए अंदर है अभी दो मड़र के मामलों में फैसला आना बा इसके लावा बाबा पे एक और संगीन इल्जाम है बहुत बड़ा वो यह है कि इनके अपने ही वहाँ पे जो आर्शम में रहते थे जो भक्त जो बलके इनके साधू और वो तमाम लोग चार सो ऐसे लोगों का इल्जाम है कि बाबा राम रहीम ने उनको नपुनसक बना दिया उनका उपरेशन करवा के और उस वो मामला भी कोट में है तो उस पे भी फैसला आना है तो खुल मिलाकर बाबा राम रहीम इस वक्त जेल में उनकी हनी हनी प्रीद भी जेल में और इस वक्त जो उनका है वो बाबा राम रहीम को बाबा राम रहीम नहीं कहा जाता है जेल में उनको नमबर दिया जाता है तो उनका जो नमबर है, कैदी नमबर है 197 वैंडबल नाइन सेवन तो इस वक्त बस उनकी पैचान यह कैदी नमबर 1997 और अपने किये की सजा काट रहे हैं अभी ओर भी जूर Smith का हिसाब होना बाकि है तो यह थी पूरी कहानी बाबा राम रहीम की बलकि बाबा कहना भी शहाद बहतर नहीं होगा अच्छा नहीं होगा आप गुर्मीद की ही अब आप मान लिजिए और एक चीज़ और आपको चलते चलते बताओं कि जब ये फैसला हुआ और जब सिर्षा में जब छापे पड़ रहे थे तो हम लोग सिर्षा में थे मौझूद और शिर्षा से फिर मैंने रिपोर्टिंग की थी तो वाकई वहाँ पे जो सिर्सा के आम लोग थे जब उनसे बात की तो पता चला कि पूरे सिर्सा में राम रहीम का आतंग था और कोई खुल के बोलना नहीं चाहता थे इसलिए कि उन लोगों को उसे जब पूछा तो बताया कि बाबा का इतना बड़ा असर था बड़े यहां पर लाल बत्ती की गाड़ियों में पुलिस वाले नेता, मंत्री, संसवा आते थे तो हमारी क्या उकात हम कुछ बोलें और इसी वज़ा से उसमें सिर्सा में भी बहुत सारे कबजे बबजे कर रखे थे और सिर्सा का उसका आश्रम तो एक रहसम ही आश्रम था वहां पर बाकाइदा रिजॉर्ट था आयाशी के लिए लोग बाहर से आते थे और उसकी एक-एक ऐसे रूम थे कि एक-एक रूम की कीमत एक-एक लाग उर्पे पर नाइट थी तो वह एक दूसरा चेहरा भी पता चला जब बुरा बक्त आया तब लोगों का डर गया तब उन्होंने बताना शुरू किया उसको गाडियों का भी बहुत शौक था और गाडियों में सारी गाड़ी ब्लैक रंग की होनी चाहिए और एक और भी चीज थी कि उसकी गाड़ी के साथ जो काफला चलता था पांस से दस उन सब के नंबर एक ही होते थे शौक की बात है और जब दुकान इतनी बड़ी हो तो फिर शौक सारी छोटी ही हो जाती है तो खैर ये थी राम रहीम की कहानी और इसके बाद मैं सर्फ ये कहकर अपना बंद करूँगा जो शुरुवात मैं ने जिस से की थी कि कभी भी ऐसे बाबाओं के पास जाने या उनको मानने या उनको सर पे बिठाने या संत भगवान का दरजा देने से पहले अगर हम सर्फ ये सोच लें कि इसका अतीद क्या था इसका पास्ट क्या था ये यहां तक कैसे पहुँचा और आप सर्फ उसके इस चीज़ पे ही नज़र डाल लेंगे कि आज अचानक ये गरीबी से उठा और आज अचानक अमीर तो एक बाबा को पैसे दौलत आश आराम इसकी क्या जरूरत है वो तो सांसारी मो और इन सारी चीज़ों से दूर होना चाहिए जो पुराने जमाने में फकीरों का और बाबाओं का जो अंदाज हुआ करता था जिनके अपने पास कुछ नहीं होता था तो जहां हम ये सोचना शुरू कर देंगे शायद हमारी आखे खुल जाए और हम इस अंद भक्ती में अंद विश्वास में न पढ़ें और बहुत से लोग हैं जो अपना सब कुछ बरबात कर दिया ऐसे पाखंडी बाबाओं के लि बिल्कुल आफ़ताफ साब मैंने शुरू में ही कहा कि मैं हमेशा पहले भी कहता रहूं कि बाबाओं को मैं कम कुसुरुवार मानता हूं अंद भक्ती को जो मानते हैं जो अंद विश्वास करते हैं मुझे लगता वह जादा जिम्यदार है सर एक रितेश हैं वो बोल रहा है कि सर इनको राम रहीम नाम से नहीं बुलाना चाहिए क्योंकि राम हिंदू धर्म के हैं और रहीम मुसल्मान और ये दोनों धर्म बहुत पवित्र हैं ऐसे घिनोने इनसान को ये नाम नहीं देना चाहिए मुझे लगता है कि नाम और इन चीज़ों में कुछ नहीं रखा है करम जो है उसको लेकर उसके इतना हम लोगों को उसके खलाब जाना चाहिए वो ज़्यादा जरूरी है क्योंकि ये जाहिर सी बात है कि कोई किसी का नाम रखके उस दरजे को हासिल नहीं कर सकता है और ऐसे ही कमजोर लोग इन नाम का भी जो है वो सहारा लेते हैं कई बार तो मैं भी सहामत हूँ आपसे चंद्रेश हैं वो बोल रहा है कि हनी प्रीट को क्या पुलिस का सपोर्ट था राम रहीं के हर महकमे में भक्त है पुलिस में भी पॉलिक्स में भी तो जाहिर सी बात है ये ये उंगलियां उठी तो उस वक्त की कुछ पुलिस वाले भी लगातार उसकी हेल्प कर रहे था शीबा शीबा है वो बोल रहा है कि लोग भगवान से ज्यादा क्यों इन जैसे एजेंट लोगों को मानते हैं जो इतनी बकवास करते हैं अंध विश्वास और कुछ नहीं यही वज़ा है कि लोग इन चक्रों में पड़ते रविंदर सिंग है हम सब आस्ता के नाम पे इन बा 안स से लिए टारो मानता रहेगा सरकार को कि इन सब की लिए क्या करना चाहिए देखें यह वो बुराई है यह वो बीमारी है जिसमें हम हर चीज के लिए सरकार की तरफ देखें और उमीद करें कि सरकार सर ठीक करेगी वो गलत है कुछ जिम्मेदारी हम लोगों की है अब मैं अगर आप से कोई उमीद रखता हूं या आप पे अचानक मुझे लगता है कि आप तो डिफरेंट हैं आप तो इनसान होई नहीं आप तो फरिष्टा हो संत हो तो यहां पर सरकार पुलिस क्या करेगी यह तो मेरा विश्वास या मेरा अंद विश्वास है जो डारिक्ट मुझ से जुड़ावा है या फिर मैं आप से जोड़ा हूं तो कुछ चीजें ऐ सामाजी के बुरा ही है जिसका कानून सरकार पुलिस अदालत प्रशासन इसे कोई लेना देना नहीं है असल में होता है कि जब हम लोग मैंने पहले भी कहा है कि जब हम इनसान जो है वो हमेशा जब डरा हुआ होता है या परिशान होता है तब वो ऐसी चीज़ों के तरफ भागता है तब वो भगवान के दर पे जाएगा तब वो दरगा जाएगा जब कि जब कि जरूरत इसकी नह आप ही बताई है हमें से कौन खुशी में कितना किसी भगवान के पास किसी बाबा के पास संद के पास कौन जाता याद भी नहीं करते लेकिन जहां दुख मुसीबत यह सब चीजे आती हैं हम सब दोड़ा जाते और ऐसे बाबा इनहीं डर को दिखा दिखा कर लोगों को अपन जहां से मिलेते हैं वो बोलना पंचकुला में जो आगजनी हुई उसे प्रशासन रोक सकती थी लेकिन नहीं रोका और वहाँ पे रामरहीम के समर्थकों को इखटा होने दिया ऐसा क्यों? यह सबसे बड़ी गलती थी प्रशासन की अलड़ी जोके धारा 144 भी लगा वा था तो आप पंचकुला में लोग इतने कहां से आ गए जबकर अपने सारी नाके बंदी कर रखी थी बसेस नहीं चल रही थी ट्रेन रोक दिया था 72 गंटे के लिए उसके बावजूद भी लोग पंचकुला में उस आदालात के चारों तरफ जमा हो गए तो यह पुलिस प्रशासान की बहुत बड़ी लापरवाही थी और सबसादा जो नुकसान हुआ था वो पंचकुला में ही हुआ था तो लापरवाही तो थी यह पूरी तरीक से अधित्य सिंग बोल रहा है इस हिंसा में आज तक की OB-1 भी जली ते और एक किसी को चोड भी लगी थी वो कौन थे जी इस जब वहां पर यह सब कुछ हुआ था पंचकुला में तो हमारी आज तक की OB-1 होती है जिससे हम लो लाइव करते हैं वो उसको नुकसान पहुचा था इसके लावा हमारे कैमरामेन को पत्थर लगा था आकर उसका ये जबडा हिल गया था उसका फिर सरजरी करानी पड़ी और हमारे रिपोर्टर भी कही उनको भी चोटे आएं थी सारी चीज़ें अपने पेशे में होती रहती हैं जाला जायेश है वो बोल रहा है अब रामरहीम के बाद डेरा का प्रमुक कौन है अभी तो डेरा के सारी चीज़ें कबजे में हैं CBI के और जो उनकी एक प्रवक्ता थी महिला वो वहाँ पे उसको संचालन कर रही है जो रामरहीम की पत्नी है जो बेटे हैं एक ही बेटा है वो उसको देख रहा है लेकिन ज़्यादा तर चीज़ें जो है वो अभी सीज्ड है और चुक्के एक और भी कोट को ओडर था कि जो नुकसान हुआ था बावारामरहीम की गिरफतारी की वक्त जो आगजनी हुई और उनके समर्थकों ने सब को जलाया था उन सब का जो नुकसान हुआ है उसकी जो पैसे हैं उसकी वसूली बाबा राम रहीम के इन पैसों से की जाएगी तो वो भी अभी चल रहा है वो सारा मामला सर हसन शेक हैं वो बोल रहा है कि मीडिया के अंदर रिपोर्ट साइंती के हनी प्रीत और बाबा के बीच जो संबन बताई जा रहे थे इन बातों में कितनी सच्छा है आज जो सीब्याई ने सारी चीज़े दी हैं जो कोट में और जो ब्यान है विटनेस है उसमें यही कि का था कि यह मेरी बेटी है जबके अलड़ी दो बेटी बाबा की पहले से है लेकिन इनके रिष्टे जो वहां के लोग है उनका कहना है कि वह एक बाब बेटी का रिष्टा नहीं था और उस रिष्टे को कुछ और नाम दिया गया और जिस तरीके से हनीपरीत पावर्फुल रही है तो यह सारी चीजें थी शानु कुमार है वो बोलने लोग आज भी राम रहीन को मानने वाले हैं क्या उनकी आख आज भी नहीं खुली है इस इंसिडेंट के बाद उन लोगों को आप क्या बताएंगे क्योंकि वह बोलते हैं वह इसाकर फिर से सामराज जी हासिल कर शानु जी मैं चोटा सा स्रिफ एक एक जामपल देता हूं कि मेरा एक दोस्त है बहुत पहले से राकेश शर्मा और मैं अकसर उसके घर आता जाता रहता हूं तो जब अब तो उसने घर बदल लिया है पहले वो लाचपत न गर में रहता था तो मैं उसके घर जाता था अबाप हैं ममी पापा दोनों आसाराम बापू के बड़े जबरदस्त सपोर्टर मतलब भक्त राकेश उतना जादा नहीं लेकिन घर में बच्पन से देखता है तो वो भी मानने वारा था तो बाकैदा उनके ड्राइंग रूम में मैंने फोटो देखी बहुत बड़ी तस् सामने आया उसके बाद एक रूम मेरी प्रोफेशनल समेधारी थी मैंने इस पर शों बनाना शूर किया और उसके घर में सारे लोग कि दोके आज तक बनाना शूर कर देखते हैं तो आचानक जो इस सा अबाप वापो की खभर दिखानी शूरू कि तो वह जो अंकल औंटी है जो बदपन से मेरे दोस्त के मावाप वो नाराज हो गए और मुझे राकेश से पता चला और वो बलके वो भी मुझे से लड़ गया कि क्या तुम बक्वा से दिखा रहा है यह मेरे घर में बताओ वो फोटो आसा राम बापू को लेकर अब मैं उससे पूछता हूँ हाँ सी मजाग भी होती है कहता नी नी अब तो दिमाग से हम लोगों ने निकाल दिया तो आसानी से नहीं जाते हैं यह बाबा लोग वही चीज़ राम रहीम की है धीरे धीरे लेकिन अब लोग मानने लगे हैं शबीक रॉनक है उमान से यह आपको न्योता दे रहा कि आप उमान आईए और इनका सवाल है कि अन्धभक्ति सिर्फ हमारे भारत में है या विदेश में भी इस तरह की अन्भक्ति देखी जाती है आजी ठैंक मेंर ने मिश्रा ताहब यहानी कुछ यहानी आज की शचायते रहे हैं hain ये सुझा रहे हूँ अपने लौज़ाओ शुझाप आज रहे शूजाओ शिकायते बेज़ता रहे है thank you झाल झाल